पेरे प्यारे देश्वासियों, अगले महिने इस समय तक पेरीस ओलेंपिक शुरू हो चुके होंगे। मुझे विश्वास है कि आप सब भी ओलेंपिक खेलों में भारतियों खिलाडियों का उत्सा बढ़ाने का इंतजार कर रहे होंगे। मैं भारतिय दल को ओलेंपिक खेलों की बहुत बहुत सुप्रामनाई देता हूँ। हम सब के मन में टोक्यो ओलेंपिक की यादे अब भी ताजा हैं। टोक्यो में हमारे खिलाडियों के प्रदर्सन ने हर भारतियों का दिल जीत लिया था। टोक्यो ओलेंपिक के बाद से ही हमारे एकलिट्स पैरिस ओलेंपिक की तैयारों में जी जान से जुटे हुए थे। सभी खिलाडियों को मिला दे तो इन सबने करीब 900-900 इंटरनेशनल कंपेडिशन में हिस्सा लिया है। ये काफी बड़ी संख्या है। साथियों पैरिस ओलेंपिक में आपको कुछ चीजें पहली बार देखने को मिलेगी। शूटिंग में हमारे खिलाडियों की प्रतिवा निखर कर सामने आ रही है। टेबल टेनिस में मैन और विमेन दोनों टीमें क्वालिफाइ कर चुकी है। भारतिय शॉटगन टीम में हमारी शूटर बेटियां भी शामिल है। इस बार कुस्ती और गुड़स्वारी में हमारे दल की खिलाड़ी उन केटेगरीज में भी कंपिट करेंगे। जिन में पहले वे कभी शामिल नहीं रहे। इससे आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि इस बार हमें खेलों में अलग लेवल का रोमांच नजर आएगा। आपको ध्यान होगा कुछ महिने पहले वर्ल पारा एटलेटिक्स चैंपिंशिप में हमारी बेस परफॉर्मंस रही है। वहीं चेस और बैर्मिंटन में भी हमारे खिलाड़ियों ने परचम लहराया है। अब पूरा देश ये उमीद कर रहा है कि हमारे खिलाड़ी आलेम्पिक्स में भी बहत्रीन प्रदर्शन करेंगे। इन खेलों में मैडल्स भी जितेंगे और देश वाचों का दिल भी जितेंगे। आने वाले दिनों में मुझे भारतिय दर्द से मुलाकात का अवसर भी मिलने वाला है। मैं आपकी तरप से उनका उत्सा वर्दन करूँगा। और हाँ इस बार हमारा हैस्टेग चियर फर भारत है। इस हैस्टेग के जरिये हमें अपने खिलाडियों को चियर करना है। उनका उत्सा बढ़ाते रहना है। तो मोमेंटम को बनाए रखिये। आपका ये मोमेंटम भारत का मैजिक दुनिया को दिखाने में मदद करेगा। मेरे प्यारे देश्वाचियों मैं आप सभी के लिए एक छोटी सी ओडियो क्लिप प्ले कर रहा हूँ। रेडियो क्वेट FM 93.3 से हिंदी शोव नमस्ते क्वेट। एक ऐसा कारिकरम जिसमें हम बात करेंगे क्वेट भारत संस्कृति के बारे में और उस रिष्टे के बारे में जो दोनों देशों को अलग-अलग शेत्रों में जोड़ता है। इस रेडियो कारिकम को सुनकर आप भी हैरत में पड़ गए ना। तो आईए आपको इसके पीछे की पुरी बात बताते हैं। दरसल ये कुवेट रेडियो के एक प्रसारण की क्लिप है। अब आप सोचेंगे कि बात हो रही है कुवेट की तो वहां हिंदी कहां से आगी। दरसल कुवेट सरकार ने अपने नेशनल रेडियो पर एक विशेश कारिकम शुरू किया है। और वो भी हिंदी में कुवेट रेडियो पर हर रविवार को इसका प्रसारण आधे गंटे के लिए किया जाता है। इसमें भारतिय संस्कृति के अलग अलग रंग शामिल होते हैं। हमारी फिल्म में और कला जगत से जूड़ी चर्चाएं। वहां भारतिय समुदाय के बीच बहुत लोगप्रिय है। मुझे तो इहां तक बताया गया है कि कुवेट के स्थानिय लोग भी इसमें खूब दिल्चस्पी ले रहे हैं। मैं कुवेट की सरकार और वहां के लोगों का रजय से धन्यवात करता हूं जिनोंने ये शांदार पहल की है। साथियों आद दुनिया भर में हमारी संस्कृति का जिस तरह गवरवगान हो रहा है उससे किस भारतिय को खुशी नहीं होगी। अब जैसे तुर्कमेनिस्तान में इस साल मैं महा के राष्ट्रिय कवी की तिनसों भी जन्मेजन्ती मनाई गई है। इस अफसर पर तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपती ने दुनिया के 24 प्रसिद्ध कवीयों की प्रतिमाओं का अनावरन किया। इन में से एक प्रतिमा गुरुदेव रविंद्रना टैगोर जी की भी है। ये गुरुदेव का सम्मान है, भारत का सम्मान है।